आपको पीछे तो दीख रहेंगे आज मैं असरा सेयदना सदुद्दिन बाबा रहें मुद्द लाले के दरगा श्रिक्त आया हूँ अजरत का उरुसे पाक है इसे द्हुमाल कहते हैं आप देखो दोस्तों कि अरुसे पाक में देखो कितनी भीड़े बीड़ देखो कितनी सारी कि आपर कड़े रहने जगाई नहीं है अभी तो बहुत कम भीड़े तब इतनी भीड हो जाती है और जो बच्चे रहते हैं उन्हें उसमें डाला जाता है हजरत सेयद सद्रुदिन बाबा रहम दुलाले ये मदिने शरीप से होते हुए दिल्ली आए दिल्ली में हजरत निजाम उद्दिन ओलिया ने आपको कुल्दाबाद बेजा फिर वहाँ से होते हुए आप नासीक से आए फिर आप नासीक आपको इतना पसंद आए कि आपने नासीक में आराम फर्मा दिया अपके लिए आराम फर्मा हुए फिर वहाँ पर साजिक सिंसा हुसेनी का आने का आपको कहा गया तो फिर आप आगे एगदपूरी में पिपरी गाओं में तश्रीप लेकर गए ये आपका उसे पाक है आपकी बहुत सारी करामत है आप जब यहाँ पर तश्रीप लाएं तो यहाँ पर एक कुवा था वो कुवे में आपकी करामत ऐसी थी किया वो कुवे से दूद निकलता था बाकी कुवे से पानी निकलता है लेकिन आपके हाँ पर फैस्ता आपके हाँ पर ये कुवे से दूद निकलता था पहले जमाने में फिर वो उस वक्त के कुछ लोग थे वो तूद उसमें से निकाल कर अपने घर लेके जाने लगे तो धीरे धीरे करते वो तूद निकलना ही बंद हो गया अजरा सेयत सद्रुदन बाबा रहमत अले इनकी करामत देखो कितनी शान है इनकी करामत की माशालला और ये चिस्टी सिलसले से है मेरे आका सुलिल्लाओत अलेशलम के मदिने से ये इंडिया में तश्रीफ लाए और ये गत्पुरी में अराम फरमाया और ये गरीब नौस के सिलसले से है और माशालला इनकी करामत ये जो फकीर है ये जो फकीर है तो गो एक फकीर देखो जो लेटा है ना उसके पीट में उन्हें सलिया डाला है मतलब लोकंड का सलिया है ना वो उसके पीट में डाला है लेकिन फिर भी उसे कुछ हो रहा नहीं है काफी दिर तक हम लोग ये देख रहे हैं लेकिन उसे कुछ ही नहीं हो रहा है वो सलिया उसके पीट में डाला है और उसके बाद में उसके गले में भी सलिया डाला है बहुत कुछ हो रहा है आपर ये फकीर लोग है ये सब कुछ करते हैं लेकिन इन्हें कुछ होता नहीं है ये उरुस मुबारक में आये हैं सब ये देखे आप देखिए ये लोग इतने सलिया दाल रहे इतना कुछ कर रहे लेकिन इन्ह पुछ भी नहीं हो रहे यह सब दरगाश सीरिप पे आते हैं यह फकीर लोग देखी है, दुमाल शुरुव हो चुकी है, बच्चों को डाला जा रहा है जिने आउलाद नहीं होती है जिने आउलाद हुभी है दुआओं से मन्नोतों से उन्हें हाँ पर लाया जाता है जेको बच्छों को डाला जा रहा है एक आग जलाए जाती है कोईला जला जाता है उसमें इने डाला जाता है लेकिन किसी को कुछ होता नहीं है सब अच्छे से निकलते हैं और किसी को तक्लीम नहीं होती है